हेलो एवरीवन, आप सब लोगों का अ, मेरा यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवेंथ से शुरू करेंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन शुरू करने से पहले हम एक बात बोलेंगे, अगर आप लोगों को ये वाला वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। और अगर आप लोग क्वेश्चन नंबर वन से लेके सिक्स तक नहीं देखे हैं तो उसको पहले देख लीजिए, उससे आप लोगों को इस सॉल्यूशन में बहुत हेल्प मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। ये जो है आज हम लोग क्या देखते हैं, इस जैसे क्वेश्चंस को देखते हैं जिसमें ऐसे ए बी सी डी करके कुछ अननोन कंपाउंड्स फॉर्म होता है जिसको आप लोगों को आइडेंटिफाई करना रहता है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट वाला क्वेश्चन को चलिए देखते हैं। तो देखो ये वाला जो क्वेश्चन है उसमें क्या बोला गया है, सी सिक्स एच सिक्स दिया गया है, जो कंपाउंड को सी सिक्स एच सिक्स क्या होता है, बेंजीन रिंग है, उसको अगर हम लोग C H three C O C L along with anhydrous aluminium chloride देते हैं तो हम लोग जानते हैं कि फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन रिएक्शन होता है, होके क्या बनाएगा, एसाइल बेंजीन बनाएगा, है ना। तो जो है उससे क्या फॉर्मेशन होता है, एसाइल बेंजीन फॉर्मेशन होता है, जिसको एसिटोफेनोन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। जिसको अगर हम लोग जिंक मार्कर या एच सी एल देंगे तो क्या बन जाता है, उसका हम लोग जानते हैं सी ओ ग्रुप का रिडक्शन हो जाता है, ठीक है, ओके इथाइल बेंजीन बनाएगा। और अगर हम लोग जो बेंजोफेनोन है, ठीक है, सॉरी एसिटोफेनोन जो है उसको अगर हम लोग एन ए ओ आई देंगे तो उससे क्या हो जाता है, इसका आयोडोफॉर्म टेस्ट हो जाता है, जिससे सी एच आई थ्री बनेगा प्लस सोडियम बेंजोएट का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। अगर आप लोग नहीं समझ पाए हो चलिए तो हम इसको फिर से बता देते हैं। देखो अगर हम लोग इसको क्या देते हैं, C H three C O C L plus anhydrous aluminium chloride, तो इससे हम लोग जानते हैं क्या होता है, इस रिएक्शन का नाम क्या क्या है, फ्रीडल क्राफ्ट्स एसाइलेशन रिएक्शन। ये वाला ऑलरेडी हम नेम रिएक्शन में देख चुके हैं। इससे क्या बन जाता है, एसिटोफेनोन बनता है, C double bond O single bond C H three बन जाता है, जिसको जिंक मरकरी एच सी एल के साथ अगर हम लोग रिएक्शन करवाएंगे तो इससे क्या हो जाता है, सी ओ ग्रुप जो है उसका रिडक्शन हो जाता है और ये किस में कन्वर्ट हो जाता है, C H two single bond C H three में कन्वर्ट हो जाता है, इथाइल बेंजीन में कन्वर्ट होता है। तो ए जो है, ए क्या है, ये एसिटोफेनोन है, बी क्या है, इथाइल बेंजीन है, समझ गए हो शायद। अब जो है ए वाला जो कंपाउंड है इसको अगर हम लोग एन ए ओ आई देंगे तो इसका क्या होता है, आयोडोफॉर्म रिएक्शन होता है, ओके ये क्या बना देता है, सोडियम बेंजोएट बनाता है C double bond O single bond O minus N A plus plus C H I three का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पे डी जो है वो क्या है, ए, सोडियम बेंजोएट है, ई जो है वो वाला क्या है, आयोडोफॉर्म है, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं। देखो ये ऐसा क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये जो है, ए, देखो 2016 में ये वाला क्वेश्चन आया है, सिमिलर क्वेश्चन आप लोगों को 2018 में, 2020 में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस जैसा क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले आप लोगों को बहुत अच्छे से ये वाला स्टेटमेंट को पढ़ लेना पड़ता है। तो चलो एक बार पढ़ के देखते हैं क्या लिखा हुआ है। A and B are two functional isomers of compound C three H six O. मतलब तुमको एक कंपाउंड दिया, दे दी, दिया गया है जो है सी थ्री एच सिक्स ओ, ठीक है। सी थ्री एच सिक्स वाला, C three H six O वाला कंपाउंड का दो आइसोमर है, ए है और बी है। On heating with NaOH and I2, isomer B forms yellow precipitate. B when treated with NaOH along with I2, it gives yellow precipitate. Okay. Whereas isomer A does not form any precipitate when A is treated with NaOH and I2. जब हम लोग A को NaOH I2 के साथ हीट करेंगे तो यहाँ से नो येलो प्रेसिपिटेट फॉर्मेशन होता है। तो अब देखो बच्चों, ये जो है इससे हम लोग क्या कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हैं। Compound B sodium hydroxide iodine के साथ येलो प्रेसिपिटेट देता है, तो ऑब्वियसली ये वाला कंपाउंड में C H three C O group present है। तो देखो सी एच थ्री सी ओ अगर हम लोग इससे माइनस कर देते हैं तो ये वाला क्या रहेगा, सी एच थ्री सी ओ अगर हम लोग माइनस कर देते हैं तो कितना कार्बन बच है इसमें, दो कार्बन है, तो यहाँ से दो कार्बन को कम कर दो, कितना कार्बन बचा, एक कार्बन बचा। और टोटल hydrogen कितना कम करना है, तीन hydrogen कम करना है और एक ऑक्सीजन कम करना है, तो कितना होगा, एक ऑक्सीजन तो है ही। अब अगर हम लोग टोटल तीन hydrogen था, है ना, अगर छः hydrogen से तीन hydrogen कम कर देंगे तो सी एच थ्री हुआ। तो जो बी कंपाउंड है वो बी कंपाउंड क्या है, C H three C O C H three. लेकिन ये जो कंपाउंड है वो नो येलो प्रेसिपिटेट देता है, मतलब कोई भी येलो प्रेसिपिटेट नहीं देता है, तो ऑब्वियसली उसमें क्या नहीं है, C H three C O group नहीं है, ठीक है। तो ऐसा एक जो है कंपाउंड क्या हो सकता है जिसमें C H three C O नहीं है। देखो C H three single bond C H two single bond C H double bond O, ठीक है। प्रोपानल जो है इसमें देखो ये जो है ये सोडियम हाइड्रोक्साइड आयोडीन के साथ कोई भी येलो प्रेसिपिटेट नहीं देता है, तो ऑब्वियसली ये जो है ए जो है कंपाउंड वो क्या है, C H three C H two C H O है। शायद समझ गए हो। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखो, ये जो है क्वेश्चन नंबर थर्ड 2020 में आया है, ठीक है। तो इसीलिए ये क्वेश्चन भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये, ये जो क्वेश्चन है इसमें क्या बोला गया है, एन ऑर्गेनिक कंपाउंड ए, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है ए, ठीक है, having molecular formula C four H eight O, जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला है C four H eight O, gives orange red precipitate with two four D N P, मतलब ए टू फोर डी एन पी के साथ रिएक्शन करता है, ठीक है। सेकेंड जो है क्या बोला गया है, but does not reduce Tollens reagent, does not reduce Tollens reagent. इससे हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ज़रूर इसमें C H O group present नहीं है, फंक्शनल ग्रुप जो है वो सी एच ओ इसमें नहीं है, मतलब ये ज़रूर कोई कीटोन है, है ना। थर्ड वाला देखो, थर्ड वाला में क्या बोला गया है, on heating with sodium hydroxide and iodine compound A on but give yellow precipitate of iodoform on heating with N A O H and I two. मतलब अगर हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड और आयोडीन के साथ रिएक्शन करवाएंगे ए को, तो ये क्या देगा, येलो प्रेसिपिटेट देगा। तो इससे हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ज़रूर इसमें C H three C O group present है, ठीक है। अब देखो क्या बोला गया है नेक्स्ट स्टेप में, compound A on reduction with sodium borohydride, जब हम लोग कंपाउंड ए को सोडियम बोरोहाइड्राइड से रिएक्शन करवाते हैं तो ये क्या फॉर्मेशन करता है, बी कंपाउंड फॉर देता है, ठीक है। B which undergoes dehydration reaction on heating with concentrated sulphuric acid. B को जब हम लोग क्या करते हैं, कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो इससे वाटर निकल जाता है और ये क्या फॉर्मेशन क्या देता है, कंपाउंड सी प्रोड्यूस करता है, ठीक है। Compound C on ozonolysis give two molecules of ethanal, ठीक है। तो इसको जब हम लोग ओजोन जिंक वाटर के साथ रिएक्शन करवाएंगे, किसके साथ, ओजोन जिंक वाटर, ozonolysis मतलब यही होता है ना, ओजोन जिंक वाटर। तो इससे क्या फॉर्मेशन होता है, इथेनॉल का फॉर्मेशन होता है, मतलब C H three C H double bond O, ठीक है। तो ऑब्वियसली हम लोग जो सी कंपाउंड होगा वो सी कंपाउंड को हम लोग कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हैं, देखो जो तुमको दिया गया है कंपाउंड वही दो कंपाउंड को लेना है, ठीक है। मतलब मैं ऐसा बोल रहा हूँ C H three C H double bond O, अब इसको जस्ट ऑपोजिट करके लिख देना है C H three single bond C H double bond O, ठीक है। अब ये दोनों ऑक्सीजन को हटा देना है, ठीक है, क्योंकि ozonolysis से जो मेन कंपाउंड रहता है वो कंपाउंड कैसा होता है, ऐसा होता है C H three C H double bond C H single bond C H three. तो जो सी है वो वाला कंपाउंड क्या होगा, C H three single bond C H double bond C H single bond C H three, ठीक है। अब देखो ये जो है C H three single bond C H double bond C H single bond C H three, ये वाला alkene कैसे बन सकता है, अगर हम लोग यहाँ पे अगर hydrogen रहता है, यहाँ पे अगर ओ एच रहेगा तभी बन जाएगा, है ना, तभी उसका dehydration से ये वाला alkene बन सकता है। तो बी क्या हो सकता है, इमेजिन करो कौन सा कंपाउंड से वाटर निकलने के बाद आप लोगों को ये वाला कंपाउंड मिलेगा, तो वो कंपाउंड क्या हो सकता है, C H three single bond C H, H के साथ क्या जुड़ा हुआ रहेगा, एक hydrogen, और इसके साथ क्या जुड़ा हुआ रहेगा, एक ओ एच, और ये जो है ये क्या रहेगा, सी एच थ्री रहेगा, ठीक है। तो अब ये वाला कंपाउंड जो है, ये वाला कंपाउंड क्या है, C H three C H two C H O H, दिख रहा है। तो ये वाला कंपाउंड कैसे बना है, सोडियम बोरोहाइड्राइड का रिडक्शन से बना है। अब देखो कौन सा कंपाउंड का रिडक्शन से बना है, ए का। तो ए कौन सा कंपाउंड होगा, यहाँ से अगर हम लोग दो hydrogen हटा देते हैं तो जो कीटोन रहेगा वही ए रहेगा।
मतलब वो वाला कंपाउंड क्या होगा? C H three single bond C H three single bond C H two single bond C double bond O single bond C H three. क्यों ये वाला कंपाउंड होगा? क्योंकि हम लोग जानते हैं कि कोई भी एल्डिहाइड या कीटोन ही सोडियम बोरोहाइड्राइड से रिडक्शन के बाद अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो ए कौन सा वाला कंपाउंड हुआ? C H three single bond C H two single bond C O single bond C H three, ये हुआ, ठीक है। बी कौन सा कंपाउंड हुआ? C H three single bond C H two single bond C H single bond O H. देखो ना, C H three C H two C O, C O का सोडियम बोरोहाइड्रेट से रिडक्शन से क्या बनेगा? सी एच ओ एच बनेगा। तो ये वाला सी एच ओ एच हुआ ना। सी जो कंपाउंड है, सी कंपाउंड कौन सा हुआ? C H three single bond C H double bond C H single bond C H three. सारे समझ गए हो? अब जो है लास्ट वाला देख लेते हैं। Identify A B C and write their structures, ठीक है। ए बी सी हम लोग आइडेंटिफाई कर चुके हैं। Write the reaction of compound A with N A O H plus I two. अब देखो ए जो कंपाउंड है, ए जो कंपाउंड है वो क्या है? C H three single bond C H two single bond C double bond O single bond C H three, ठीक है। अब इसको हम लोग किसके साथ रिएक्शन करवा रहे हैं? Three moles of I two plus four moles of N A O H मिला के अगर हीट करेंगे तो क्या बन जाएगा? C H three single bond C H two single bond C double bond O single bond O N A plus क्या फॉर्मेशन होगा? Three moles of N A I plus three moles of H two O plus C H I three. आया समझ में? तो फर्स्ट वाला हो गया, ठीक है। सेकेंड वाला जो है, अब देखो ए को अगर हम लोग सोडियम बोरोहाइड्राइड के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो क्या बनेगा? देखो C H three single bond C H two single bond C double bond O single bond C H three. इसको अगर हम लोग सोडियम बोरोहाइड्राइड से रिडक्शन करते हैं N A B H four तो क्या बन जाता है? C H three single bond C H two single bond C H single bond O H single bond C H three ठीक है? तो बच्चों, ये सब जो है अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है? और इस जैसा सिमिलर क्वेश्चन आप लोग और भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है? Okay thank you students.